हेलो दोस्तों दोस्तों ये है माइक्रोटेक कंपनी का 1250 वीए का इन्वर्टर, जो इसका मॉडल नंबर है जे एम बारह सौ पचास। देखिए ये माइक्रोटेक टेक्नोलॉजी we live. तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ा इन्वर्टर है जो कि 1250 वीए का है। दोस्तों वीए और वाट में फ़र्क होता है, कंपनी आपको कभी भी इन्वर्टर वीए में देती है, वाट में नहीं। तो दोस्तों इस शक को दूर करने के लिए एक बार इसकी बैक साइड देखते हैं कि बैक साइड पे कुछ लिखा है या नहीं। अब दोस्तों इसकी बैक साइड पे हम आ चुके हैं, जो मॉडल नंबर है जे एम बारह सौ पचास। और दोस्तों इसके लिए जो वोल्टेज मेन से सही रहेगी वो है 220 वोल्ट। उस 220 वोल्ट के ऊपर ये अम्पेयर कितने लेगा, 6.70 अम्पेयर लेगा। जो फ्रिक्वेंसी रहने वाली है वो 50 एच जेड, लेकिन सिंगल फेस पे, वन फेस पे ओनली। अब इसकी आउटपुट जब इसको आप ऑन करेंगे, मेंस ऑफ होगी, तब इसकी आउटपुट होगी 220 वोल्ट। और उस 220 वोल्ट के ऊपर जब आप थोड़ा लोड डालेंगे तब अम्पेयर लेगा ये 5.68 अम्पेयर लेगा। और जो इसकी फ्रिक्वेंसी रहने वाली 50 एच जेड। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी कैपेसिटी की। तो दोस्तों देखिए 1250 वी ए जो होता है 1000 वाट के बराबर होता है। और दोस्तों ये चलता कितने बैटरी पे है, सिंगल बैटरी पे या डबल पे, ये 12 वोल्ट डीसी के ऊपर चलेगा सिंगल बैटरी पे। अब दोस्तों इसमें देखिए कितने एएच की बैटरी को चार्ज कर सकता है। यह है दोस्तों 12 वोल्ट की बैटरी जो कि 100 एएच से लेके 200 एएच के बीच में कोई भी हो उसको ये सही तरीके से चार्जिंग कर सकता है। अब दोस्तों इसकी जो सेटिंग है स्विच की, उसकी सेटिंग के बारे में आपको दिखाने वाले हैं। असली जो इसका जो कारण है वो है इसकी सेटिंग। इसकी सेटिंग कैसे की जाती है इस बारे में शायद आपको नहीं पता। इसकी सेटिंग के बारे में बताते हैं आपको। अगर दोस्तों ऊपर नैरो नीचे एसटीडी, अगर दोस्तों आपके पास मेन्स पीछे से जो आती है सप्लाई, अगर आपके पास 180 वोल्ट से कभी भी नीचे नहीं होती और 260 वोल्ट से ऊपर नहीं होती, तब इसको आप नैरो पे सेट करें। अगर आपके पास पीसी है तब भी इसको आप नैरो पे रखें। अगर दोस्तों आपके पास 150, 160, 170 से ऊपर वोल्टेज नहीं जाती, इससे नीचे ही रहती है, तब आप इसको स्टैंडर्ड पे करें। क्योंकि स्टैंडर्ड पे क्या होगा, जितनी भी वोल्टेज पीछे से आएगी, चाहे 90 आए चाहे 150 आए या फिर 260, 270, जितनी भी वोल्टेज आएगी ये इन्वर्टर उस वोल्टेज को उतनी ही आउट कर देगा। अगर आपका नैरो पे होगा, अगर पीछे से कम आ जाएगी तो ये कट कर देगा उस सप्लाई को और अपनी सप्लाई जो 220 वोल्टेज है उसको देने लगेगा। अब दोस्तों वैसे आप इसको नीचे ही रखें, क्योंकि हर जगह सप्लाई सही नहीं रहती, हर किसी के पास सप्लाई लगभग 180 से नीचे ही रहती है, इसलिए आप सप्लाई देख के ही इसको सेट रखें।
अब बात करते हैं हाई चार्जिंग की और स्टैंडर्ड चार्जिंग की। अगर दोस्तों आपके पास 150 एएच की बैटरी है या फिर 135, 120 की एच की बैटरी है, तब आप इसको नीचे स्टैंडर्ड पे रखें। अगर आपके पास 150 से ऊपर है, चाहे 180 की हो या फिर 200 एच की हो या फिर 2-3 साल पुरानी हो, तब आप इसको हाई पे करें। क्योंकि दोस्तों जो ट्यूबलर बैटरा होता है उसको ज़्यादा एम्पेयर चाहिए, इसलिए आप इसको हाई पे कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कोई नॉर्मल बैटरी है जो 150 एएच से नीचे है और नई है, तो आप इसको स्टैंडर्ड पे रखें। अगर बैटरी 150 एएच की है लेकिन तीन साल पुरानी है, तब आप इसको हाई पे कर दें, क्योंकि फिर तीन साल पुरानी बैटरी कम बैकअप देने लगती है, इसलिए आप इसको हाई पे करें। तो दोस्तों ये थी इसकी बैक साइड की सेटिंग। इस सेटिंग के बाद इसको इन्वर्टर को एक बार ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर किस प्रकार का बोर्ड है और किस प्रकार का इसके अंदर ट्रांसफार्मर है। ये देखिए दोस्तों, जो इसका बोर्ड है, आप इस बोर्ड को देख सकते हैं। सबसे पहले इस बोर्ड के हम आपको मॉसफेट दिखाते हैं कितने हैं और किस नंबर के हैं। एक साइड में जो मॉसफेट हैं पाँच हैं और दूसरी साइड में भी पाँच हैं, लेकिन जो मॉसफेट का नंबर है वो है पी पचपन। ये सभी के सभी पी पचपन हैं। तो दोस्तों ये इसका मेन बोर्ड है। इसमें जो आईसी लगा है, मेन माइक्रो कंट्रोलर आईसी है एक, दूसरा इसका ये आईसी चार्जिंग आईसी है। इस चार्जिंग से सिग्नल इस आईसी पे जाता है, फिर इस ड्राइवर पे जाता है, इस ड्राइवर से सिग्नल इस बीटीए के पास जाता है, तब ये बीटीए ट्रांसफार्मर को 100 से 140 वोल्टेज के बीच में सप्लाई देता है। जब ट्रांसफार्मर में सप्लाई आती है तब ये बैटरी को चार्जिंग वोल्टेज देता है। तो दोस्तों ये इसका जो है बजर है और बीच में ये छोटे-छोटे दो आईसी हैं, स्टेप डाउन आईसी हैं। जब मेंस आती है उस मेंस के सिग्नल को इस आईसी के पास भेजते हैं, तब ये आईसी इस रिले को ऑफ करता है, तब आपका इन्वर्टर मेंस मोड पे आता है। दोस्तों आप देखिए जो इस ट्रांसफार्मर की वायर गेज है वो काफ़ी मोटी है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इन्वर्टर वाकई काफ़ी बड़ा है। अब दोस्तों ये है इसके डीसी फ्यूज। ये डीसी फ्यूज़ कंपनी क्यों लगाती है? कई बार हमारा जो इन्वर्टर है वो ज़्यादा चार्जिंग अगर बैटरी को देगा तो उस स्थिति में ये जल जाएंगे। अगर आपके पास से जितना ये लोड उठाता है, मान लो 1000 वाट लोड उठाता है, आपने इसके ऊपर 1500 वाट लोड डाल दिया, तब उस स्थिति में ये कई बार जल जाते हैं और आपका जो बोर्ड है वो बच जाता है। इसलिए कंपनी इसमें फ्यूज़ लगाती है। अब दोस्तों दिखाते हैं इसकी वायर जो बैटरी के टर्मिनल पे जाती है वो वायर कितनी हैवी है।
देखिए दोस्तों, ये 25 mm के करीब ये वायर है, जो कॉपर की वायर है, उसी प्रकार से ये ब्लैक वायर है, ये बैटरी के टर्मिनल पे जाती है। ये काफ़ी हैवी वायर है 25 mm के करीब। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये 1000 वाट का इन्वर्टर जो है काफ़ी हैवी होता है। अब बात करते हैं इसके ट्रांसफार्मर की। आपको इसके ट्रांसफार्मर की पहले बीच की चौड़ाई दिखाते हैं कि इसकी चौड़ाई कितनी है। ये देखिए, इसका जो बोबिन का साइज है वो है 2.5 इंच के करीब, क्योंकि जो 900 वीए का इन्वर्टर होता है हमारा, उसका जो बोबिन का साइज होता है वो 2 इंच होता है, लेकिन इसका 2.5 इंच है, इसलिए काफ़ी बड़ा इन्वर्टर है। तो दोस्तों, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।